हेलो फ्रेंड आज मैं आपको जल्दी और असान बनने वाली एक दाल सिखाऊंगी लाल मसूर की दाल आई ये बनाए गैस जला कर कुकर चढ़ाते हैं इसमें थोड़ा सा तेल ये देखिए एक चम्मच है छोटे चम्मच से अब हम इसमें राई डालेंगे फीली सरसो और ये इतनी जल्दी बन जाती है कि दस मिनट में तयार हो जाती है और इतना स्वाधी ये इस्ट हैल्दी है खाने में बहुत टेस्टी लगता है रोटी के साथ भी खाते हैं और चाबल के साथ भी खाते हैं बहुत टेस्टी बनता है एक बार आप जरूर बनाईएगा ये देखिए मैं लसन और हरी मिर्च डाल रही हूं इसमें कोई मसाला नीदल का ये सिर्फ सरसो और लसन एक कली लेनी है और इसको ऐसे ढख दीजिए क्योंकि यो सरसो आपके उपर उड़के ना आए साफधानी से जब ये अवाज करना बंद कर दे तब अवाप इसका ड़कन हटा सकते हैं एक बार देख लिए धकन हटाईए धकन हटा के देखेंगे सारे सरसो जलबे थोड़ा सा ड़कन हटाईए मूंपे ना आय और ये देखिए ये सारे चटकने बंद ओगा अगर लग रहा है कि चटक रहा है तो फिर से आप इसको अध़क साल से क्योंकि हमारे उपड आ जाती है चहरे पर और अवोन हम इसमें लाल दाल डाल देंगे ढ़ें कैसे और आपको जितना आज़े से बनाना हैं आप उतना पानी डाहिद आसा जीतने लोगों के लिए बना रहे हैं में यह देखिए हमने फैल डाल दिये में पानी डाल देंगी अंदाजे से जितना आप अपने घर के लिए बनाना है बना रहे हैं बनाईए अंदाजे से और देखिए इसमें हम नमक और हलदी सिर्फ डालते हैं पानी डाला हमने, मैं दो जनों के लिए बना रही हूं, आपको जितना बनाना है उस अंदाजे से आप धाल ले सकते हैं, आप पानी उतना ही डाले, और आप लसन अगर ज़्यादा खाते हैं, तो इसमें लसन ज़्यादा भी डाल सकते हैं, इसमें पीली सरसुका स्वाद हम हल्दी डालेंगे, और आपको इसमें अगर लगे कि पानी कम है तो और डाल दीजिए, और हम धकन बंद कर देंगे, और सबसे अच्छी बात है कि एक सीटी में ही पक जाती है, इसको ज्यादा पकाने की जुरत नहीं है, एक सीटी लगेगी और ये बन गया, आईए, ये देखिए, एक सीटी में तियार हो गई है, ये बहुत जल्दी फटाफट, स्वादीष्ट, हेल्दी, ये दाल में प्रोटीन बहुत है, ये देखिए, इतना अच्छा लग रहा है, अब इसको गर्मा गरम, रोटी, चावल, जिसके साथ आपको खाना है, सर्ब कीजिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करना मत भूलिएगा